अगर आपको एलसीआर करना है दोस्तों तो आपको आरएल सर्किट, आरसी सर्किट ये पता होने चाहिए, तो उसकी इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली होगी। एसी का एक चैप्टर ऐसा चैप्टर है जहां से न्यूमेरिकल आने के चांसेस बहुत ज्यादा बनते हैं कि इस बार हमें वन मार्क के हिसाब से, थ्री मार्क के हिसाब से और फाइव मार्क के हिसाब से यहां से पढ़ना चाहिए। कैसे हो तुम सब दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं अपना Yudhhabhyas का अगला chapter, that is alternating current. इस Video में मैं आपको क्या देने वाला हूं, क्या बताने वाला हूं, एक बार जरा जल्दी से आपको बता देता हूं। मैं आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देने वाला हूं, मैं आपको Yudhhabhyas के क्वेश्चंस देने वाला हूं, मैं आपको वो श्योर शॉर्ट टॉपिक बताने वाला हूं जो आपको करना ही है। अगर आप कुछ नहीं कर सकते हैं तो मैं आपको प्रीवियस ईयर के Solution देने वाला हूं। Video का नीचे मैं आपको ये सारी चीजें नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं और बता रहा हूं कि इस बार कहां से कितने मार्क का क्वेश्चन बन सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना एनालिसिस। तो यहां आता है आपका पहला पार्ट। क्या है पहला पार्ट? पहला पार्ट बोल रहा है प्रीवियस ईयर को अगर अपन उठाकर देखें, अब आप डरना मत कि अरे बाबा जी 2022 में तो यहां से 9 क्वेश्चन आ गए, एक मार्क के 9 क्वेश्चन नहीं आए, हर सेट में आए हैं, तो इसीलिए टोटल हो गया 9। अगर अपन देखें तो 1 मार्क में 2023 में एमसीक्यूज, एमसीक्यूज एक मार्क है ना, 5 क्वेश्चन है, मतलब सारे सेट में मिलाकर। 2022 में 9 क्वेश्चन है सारे सेट को मिलाकर। 2020 में 5 क्वेश्चन है, 2019 में नहीं थे, 2018 में नहीं थे। यहां से 2 मार्क के क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ हमें 2020 में देखने मिले हैं, क्योंकि 2020 के टाइम पर एक अलग ही तरह का आपको पैटर्न देखने मिला है। इसके अलावा ऐसा पैटर्न आपको कभी और देखने नहीं मिला है एसी का। अगर हम देखें यहां पर तो 3 मार्क के क्वेश्चन लगभग आ ही रहे हैं, 5 मार्क के क्वेश्चन पहले आते थे, पिछले 2 सालों से नहीं आए हैं, बट इस साल आने की पॉसिबिलिटी है, जरूर है। और में तो या तो यहां से 3 मार्क मिलना चाहिए, यहां यहां पर 5 मार्क मिलना चाहिए, और एमसीक्यू तो यहां से मिलेगा ही मिलेगा। ये हमारा पुराना एनालिसिस कह रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि इस बार हमें 1 मार्क के हिसाब से, 3 मार्क के हिसाब से और 5 मार्क के हिसाब से यहां से पढ़ना चाहिए। और ये ध्यान रखना, एसी का एक चैप्टर ऐसा चैप्टर है जहां से न्यूमेरिकल आने के चांसेस बहुत ज्यादा बनते हैं। अब अगर मैं आपसे कहूं कि ये हमारा एनालिसिस था, एनालिसिस पार्ट के अलावा अब मैं फिर से कह रहा हूं, नीचे जाओ जल्दी से डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड करो Yudhhabhyas, उसका Solution, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ये सब चीजें नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं, इनको डाउनलोड कर लो जल्दी से। और Yakeen का जो Video मैंने वहां पर दिया हुआ है वो प्रीवियस ईयर के सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, उनको कर लो, कर ही लेना, कुछ मत छोड़ना उनमें से। चलो अब आगे देखो, अब अगर अपन देखें तो बेसिकली एसी में अपने पास जो, जो पर्टिकुलर टॉपिक्स हैं, जैसे कि मीन वैल्यू निकालना, आरएमएस वैल्यू निकालना और एलसीआर सर्किट। अब आप कहोगे कि बाबा जी एलसीआर सर्किट का फेजर डायग्राम और रेजोनेंस, अगर आपको एलसीआर करना है दोस्तों तो आपको आरएल सर्किट, आरसी सर्किट ये पता होने चाहिए, तो उसकी इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली होगी, तभी जाकर आप एलसीआर सर्किट का फेजर डायग्राम और रेजोनेंस के लिए कंडीशन निकाल पाएंगे। यहां से बहुत चांसेस बन रहे हैं इस बार ट्रांसफार्मर से, क्योंकि लास्ट टाइम उन्होंने जनरेटर पूछा था, मगर किसी भी सेट के अंदर एसी जनरेटर दे सकते हैं, जरूरी नहीं है कि ट्रांसफार्मर दें। तो ट्रांसफार्मर के चांसेस बहुत ज्यादा है, बट जनरेटर भी हमें आना चाहिए। और ये सब चीजें मैंने आपको प्लेज में बताई थी, तो प्लेज के वीडियो की लिंक नीचे दी हुई है, Yakeen PYQ के वीडियो की लिंक भी दी हुई है आपको। ये जितनी भी चीजें मैं बोल रहा हूं सारी चीजें हैं, जल्दी से जाओ डाउनलोड कर लो। इसके अलावा पेपर में कुछ नहीं आएगा। बार बार एक ही बात बोल रहा हूं, लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और ध्यान रखना अब एग्जाम बहुत पास है, तो इसीलिए फोकस बिल्कुल अपना बना रहना चाहिए। अगर आप टेलीग्राम यूज कर रहे हैं, बहुत सारे लोग होंगे जो टेलीग्राम ऐप यूज नहीं कर रहे हैं, बट अगर आप यूज कर रहे हैं और अगर नहीं कर रहे हैं तो डाउनलोड करो, क्योंकि वहां पर Rankplus फैमिली का जो ग्रुप है उस पर आपको सारी चीजें मिल रही हैं। वहां पीडीएफ भी मिल रही है, वहां पर आपको वीडियो की लिंक भी मिल जाती है, सारी चीजें उस पर मिल जाती हैं आपको। तो हमें सोशल मीडिया ऐप को अगर यूज करना है तो बहुत जुडिशियली यूज करना है, अभी हमें कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। और जैसे कि मैं हर वीडियो में कह रहा हूं और आज इस वीडियो में भी बोल रहा हूं, ट्वेंटी सेवेंथ ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री को जब आपका फरवरी में केमिस्ट्री का पेपर हो जाएगा तो उस दिन के शाम से Rankplus पर आना मत भूलना, क्योंकि वहां पर बाबा जी आ रहे हैं मैराथन लेकर, बहुत शानदार पढ़ने वाले हैं, सारी चीजें खत्म करने वाले हैं और क्या मिलेगा कैसे मिलेगा वो तो आपको पता चल ही जाएगा। तो इस वीडियो में तो बाबा जी की तरफ से इतना ही, धन्यवाद। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और जैसे तुमने अपने बाबा जी को सपोर्ट किया है, टीम Rankplus के हर मेंबर को सपोर्ट करो। मुझे यकीन है यहां पर हम चुनकर लाए हैं हीरे और वो आपको वो सारी चीजें दे रहे हैं जिन चीजों की आपको जरूरत है। तो कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, Rankplus है आप सबके लिए। इस वीडियो में इतना ही, जय हो।